गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अपने इस वीडियो में lesson four air around us explain करने जा रहे हैं। बच्चों लास्ट वीडियोस में हमने पढ़ा था importance of air air pollution what makes air dirty and polluted आज हम पढ़ेंगे how to keep the air clean हम कैसे एयर को क्लीन कर सकते हैं? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि polluted air we should breathe clean air. If we breathe in dirty air it can create health problem. अगर हमको कैसी हवा लेनी है? क्लीन एयर लेनी है। बट अगर हम डर्टी एयर लेंगे तो we can create health problem हमारे साथ हेल्थ इशू आ जाएँगे, बीमारियाँ हमको लग जाएँगी। Other other living things also need clean air we use to term air pollution okay बच्चों? फिर हमने ये भी पढ़ा था what makes air dirty and polluted मैंने आपको बताया था व्हीकल्स के जो धुएँ हैं चिमनीज फैक्ट्रीज के जो चिमनीज हैं, उसका धुआँ fire crackers burning of food dumping of garbage in open areas ये सब क्या है? कॉजेज है। ये मेक्स एयर को क्या करते हैं? डर्टी करते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं how to keep the air clean हम अपनी एयर को कैसे क्लीन कर सकते हैं? तो बच्चों air of all of us need clean air to breathe हम सबको एयर क्लीन एयर चाहिए ब्रीथ करने के लिए। Breathing polluted air can make us sick प्रदूषित वायु से हम सब बीमार पड़ सकते हैं। वी शुड क्या हमको इसमें, अगर हम अपनी एयर को क्लीन करना है तो हमें क्या क्या करना चाहिए? We should not burn tyres and plastic plastic और टायरों को नहीं जलाना चाहिए। उसके धुआँ जो होता है वो एयर को पॉल्यूटेड करता है। We should not live in industrial areas industrial areas में हमें नहीं रहना चाहिए। जहाँ पे फैक्ट्रियाँ कारखाने बने होते हैं, वहाँ पे हमें नहीं रहना चाहिए। We should grow more and more plants बच्चों, सबसे अच्छी चीज़ है कि हम जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें प्लांट्स लगाएँ, पेड़ पौधे लगाएँ। इससे क्या होगा? हमारी जो एयर होगी वो क्या होगी? क्लीन होगी। Okay Breathing in polluted air can make us sick. Therefore, it is important to keep the air clean. We should do the following things to keep the air clean. कौन कौन सी थिंग्स हैं ये हम रीड कर रहे हैं और एक्सप्लेन कर रहे हैं। Plants and trees make air pure and fresh. So we should plant more trees. The oxygen that we breathe in comes from plants and trees. Their green leaves produce oxygen while making their food. If we cut down trees, they would there would not be enough oxygen for us to breathe. तो सबसे अच्छा प्रोसेस क्या है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। हरे पेड़ पौधे लगाने से हमें क्या मिलेगा? ऑक्सीजन मिलेगा।
और हम जो ब्रीथ करते हैं, हमें ब्रीथ करने के लिए जो ऑक्सीजन चाहिए होता है वो फ्रेश मिलेगा। अगर इसी जगह हम पेड़ पौधों को काटेंगे, हम प्लांटेशन नहीं करेंगे, जहाँ पेड़ पौधे लगे उनको काट कर मकान बनाएँगे, फैक्ट्रीज बनाएँगे, तो क्या होगा, हमारी एयर और पॉल्यूटेड होती जाएगी और हम बहुत जल्दी सब बीमार पड़ जाएँगे। सेकंड है, we should keep a check on the on the smoke that is released from vehicles and factories. This can be done by using chimneys in the factory, CNG gas in vehicles, etc. मैंने आपको बताया ना बच्चों कि जो व्हीकल्स से धुआँ निकलता है, जो सीएनजी गैसेस से धुआँ निकलता है, दैट इज़ बहुत हार्मफुल है, वो हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करता है, इससे जिससे कि हम बीमार पड़ जाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो व्हीकल्स का, गाड़ियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। फैक्ट्री से निकलने वाली चिमनियों के धुएँ से एयर पॉल्यूटेड होती है। दिवाली में और ईद में या कोई भी फेस्टिवल्स में जो हम क्रैकर्स जलाते हैं बच्चों, उसका धुआँ भी बहुत कुछ एयर को पॉल्यूटेड करता है। इसलिए हमको ऐसे पटाखे नहीं जलाने चाहिए जो एयर को पॉल्यूट करे, ठीक है बच्चों। और ध्यान रखना चाहिए कि प्लास्टिक है, टायर है, रबर्स हैं, इन सबको नहीं जलाना चाहिए क्योंकि इनके धुएँ से भी एयर में पॉल्यूशन हो जाता है। और बच्चों सबसे बेस्ट है कि हम अपने आसपास ग्रीन प्लांट लगाएँ, प्लांटेशन करें। इसलिए बच्चों जहाँ पे प्लांट्स होंगे वहाँ पे एयर पॉल्यूशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। Okay, thank you.